हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? और आपके अपने चैनल में आप सभी का स्वागत है। राम राम जी, कैसे हैं आप ज़रूर बताना। ये आप देख रहे हैं, ये बुलबुल बुलबुल मैना है और तोता है। दस रुपये के दो दे रहे थे, वो वाले हरे वाले, ये वाले नहीं, ये तो पचास का एक दे रहे थे। तो मैंने क्या सुना, शायद दस रुपये के दो दे रहे हैं, तो मैंने बुला <laughs> लिया। फिर बोलते हैं अरे मैडम क्या कर रहे हो, दस रुपये के थोड़ा दे रहे हैं, पचास रुपये के हैं। मैंने अच्छा, मैंने बोला पचास के दो देने हैं तो दे दो, फिर उन्होंने नहीं लिया। अच्छा वो तो हो गई दोपहर की बात। फिर यहाँ पे मैं अपने काम धंधे में लग गई। यहाँ पे मैं सरसों ख़राब हो रही थी तो सरसों की भुंजिया बना लूँगी, तो इसको मैं बैठे बैठे काट रही हूँ, टीवी देखती जा रही हूँ। और थोड़ा सा बस मन अच्छा नहीं था, कभी कभी होता है ना मन बहुत ज़्यादा ख़राब हो ख़राब होता है, किसी से कुछ कहने का ना सुनने का मन करता। तो ये वही हाल हो रहा है, ये बोले जा रहे हैं, बात कर रहे हैं, मैं पर मेरा मन कुछ भी नहीं कर रहा है। सब ऐसे लग रहा है सब गलत कह रहे हैं, कुछ भी अच्छा ना खाने का ना कुछ, कभी-कभी इतना दिमाग ख़राब हो जाता है। हालांकि जब आप लोगों से शेयर किया तो थोड़ा सा अच्छा लगा, आप लोगों के कमेंट वगैरह आए, अच्छा लगा। तो इसके आगे क्या ही कहूँ, ये भी समझा रहे थे कि रहने दे, छोड़ दे, ये है वो है। तो फिर बोले कि छोड़ने क्या है, लगी है घर में रहती है तो करती रहा करो, कोई बात नहीं है, ये है। मतलब हज़ार बहलाने के लिए हज़ार तरीके कह रहे थे, पर खुल के अपनों से इतना नहीं कह पाते जो आप लोगों से कह लेती हूँ मैं। तो यही है रीज़न, बहुत ज़्यादा दिमाग ख़राब हो रहा था। फिर थोड़ी देर अकेले बैठी, फिर जाके थोड़ा मन को समझाया, खुद ही डीमोटिवेट होती, खुद ही मोटिवेट होना पड़ जाता है। कुछ आप लोगों से हो जाती, खुद खुद को समझा लेती हूँ, पर बहुत ज़्यादा दिमाग ख़राब हो जाता है। एक बार को बहुत सारी चीज़ें एक बार को बाहर काम करके फट से आ जाओ, ये ब्लॉगिंग ना ऐसी चीज़ें बहुत ज़्यादा वो हो जाती है, दिमाग सटक जाता है, आपको क्या ही बताऊँ। तो यहाँ पे चलिए इस बात का टॉपिक ख़त्म करते, बहुत ज़्यादा लंबा नहीं खींचना है मुझे इसका। तो सरसों मैंने काट दिए, पर इसको छौंकने के लिए लहसुन नहीं, इस बार ना ये लहसुन लाना भूल गए थे। मैंने बोला चलो मांगेंगे क्या, आप छोड़ो ऐसे ही बना लेते हैं, जो है उसी से घर चलाना चाहिए, है ना। यहाँ पे ये हरी मिर्ची है, हरी मिर्ची ना वो ज़्यादा लेके आ गए थे, तो मैं इनको उबाल लूँगी, इनका तीखापन निकाल लूँगी, क्योंकि ये निकल जाएंगी, अच्छी लगेंगी। और इसको प्याज वगैरह डाल के इसको अच्छे से आ, मतलब छौंक लेंगे। इधर मेरी सरसों भी उबल गई, इसका पानी निकाल के इसको छौंक देंगे। और मैं सोच रही हूँ इसको ना बाजरे के आटा का मन हो रहा है बनाने का, कि बाजरे की रोटी बनाऊँ, पता नहीं ये खाते नहीं हैं, मैं बंसू आधी पद्दी खा ले तो खा ले, अकेले के लिए क्या बनाओ, पर मन कहाँ मानता है। तो ये देखिए इस तरीके से मैंने सोचा करके देखती हूँ, पर देखो अभी डिसाइड नहीं है। तो मैंने इस तरीके से सारा प्याज वगैरह काटा, तवे पे ही हरी मिर्ची छोंक दूंगी। ये बहुत तीखी वाली होती है, उबाल के इसको छोंकते इसका तीखापन निकल जाता है और बहुत टेस्टी लगती है, भुंजिया के साथ, दाल के साथ, बाजरे की रोटी के साथ बहुत अच्छी लगती हैं।
मैंने बोला कढ़ाई को इस छोटी सी चीज़, थोड़ी सी चीज़ के लिए क्या ही मैं गंदा करूँ, तवे पे ही छौंक लेती हूँ। फाइनल इस तरीके की मिर्ची बनी है, इसमें थोड़ी हल्दी, नमक डाल देना है और ये आपकी बन गई है। कढ़ाई में फटाफट से मैं ना सरसों की भुंजिया को छौंक दूँगी। साग भी बनाना है, ये भी दो दो चीज़ें हरी आ जाए ना तो ख़राब हो जाती हैं। फिर मैंने बोला आज सरसों बना लेती हूँ, ख़त्म भी हो जाएगी और थोड़ा सा अच्छी भी लगती। अभी क्या थोड़े बहुत दिन है फिर तो नहीं है, अगली बार ही खाना होगा। सरसों का तेल डाला, मिर्ची उधर ठंडी हो रही, पूरे घर में ना धस धस हो गई थी, सबको खांसी खांसी आए जा रही थी। उनको ढक दिया था, फिर अभी खोल दिया है। यहाँ पे मैंने ना हरी मिर्ची से उनको छौंक दिया भुंजिया को, नमक मिर्च ना नीचे ही मिला दी थी और अच्छी बनी थी, ठीक है, जो है उसी में घर चलाओ मांगो फिर नहीं अच्छा लगता। ये मना करे थे, मैंने एक बार को सामने वाली दीदी से बोला भी, फिर ये बोले चल छोड़ना रहने दे, ऐसे ही छौंक ले। तो फिर मैंने बोला ठीक है ऐसे ही छौंक लेती हूँ। यहाँ सब्जी मैंने कर दी है और मैंने चाय आय बनाई, सब्जी बना के एक साइड से जल्दी बना लो ना तो टेंशन नहीं रहती है। और थोड़ी भूख भी लग रही थी इनको, ये आए थे तो बोल रहे थे जल्दी खाना बना लेना, तो मैंने बहुत जल्दी इस आज खाना बनाना स्टार्ट कर दिया। लो लेके जाओ, आगे जाओ, नाम लिखा लेना इस पे, ठीक है। कुत्ता छोटा सा पाला वो दिखा रही थी, दूध लिया, स्कूल ट्यूशन छोड़ के आई हूँ, अब जा रही हूँ घर, कॉपी दिलाई एक, छः बजे रहे हैं। और ना एक किलो ही दूध था, ज़्यादा था भी नहीं, पास वाली दुकान बंद हो गई। देखो गली तो सुनसान है, सभी मुझे ही देख रहे हैं, पता नहीं क्यों। हमारी गली में आग भी जल रही है, देखी। चलो घर पे मिल जा रहे आटा लेने चक्की पे, अंधेरे में मैं और राधा, घर में बता के नहीं आए। चालू है, चालू है, है।
चालू है।
चालू है। चक्की में गर्मी रहते हैं, आटा पे सकते हाँ।
आता ही
ये देखिए गेहूँ पिस रहे थे, अंकल जी से आधा आधा किलो हमने बाजरे का आटा लिया, पर गेहूँ का आटा कुछ ज़्यादा ही मिक्स था, बहुत गर्म होती है। यहाँ पे मैंने आटे को छान लिया, इनके लिए गेहूँ की रोटी कर दी है। यहाँ पे बाजरे की मुझे इतनी आती तो नहीं है, पर ठीक है अब बना लेती हूँ, पहले से तो ठीक बना लेती हूँ, धीरे धीरे आ जाए, बनाते रहो तो आ जाती हैं। अब दो महीने में तीन महीने में बनाती हूँ तब भी ठीक है। हाँ थोड़ा सा बैठ गया है, अच्छे से आटे को कर लेना। वो मलाई थी इनको देने के लिए, इस तरीके से मैंने घुमा लिए परात में और इस तरीके से हथेली की सहायता से मैंने बना लिया।
अच्छी लग रही थी, करारी करारी रोटी मिर्ची और भुंजिया से खाओ ना अच्छी लगती है। ज़्यादा नहीं, मैंने चार रोटियाँ बनाई थी और मज़ा आ गया था। आप लोग भी ट्राई करना, अच्छा लगता है। बाजरे के आटा ही रखा है मैंने इस तरीके से, इस तरीके से ना फटती नहीं है। और गेहूँ का आटा कुछ ज़्यादा ही इसमें मिक्स था मुझे लग रहा है, खाने में तो नहीं लग रहा था, वैसे लग रहा था। तो ये देखिए इस तरीके से रोटियाँ फूल भी रही थी, मतलब मैंने ना परात में घुमा घुमा के घुमा घुमा के उसको बढ़ा लिया था, जहाँ से फट रही थी वहाँ पे बाजरे का आटा लगा के उसको जोड़ देती थी। तो देखिए रोटी फूल गई ना, चार रोटियाँ थी, बहुत जल्दी हो गई थी। गेहूँ की रोटियाँ इनको मैंने करके दे ही दी थी। और ना सारा समेट के तब, क्योंकि सुबह अभी तबीयत थोड़ी सी मन, मैंने आपको बताया ना कि स्कूल नहीं भेजूँ, फिर उस छुट्टी नहीं करा सकती हूँ, तो रात को ही सारा काम करना है मुझे।
ये वाला तेल इन्होंने ला के दिया है, क्योंकि मेरे आपको पता है ना कमर में दर्द और घुटनों में दर्द होने लग गया है, तो ये तेल ला के दिया है, अच्छा बता रहे हैं। अब देखो मैंने लगाया भी है इसकी बोतल, हाँ देखो कैसे सफ़ेद सफ़ेद हो रहे हैं। बोतल इस तरीके की एक बार ही लगाया है, टाइम ही नहीं मिल पाता है, रख दे रही हूँ, रात को लगा के सो जाओ। ये देखो सामान, ये तेल वाकई में अच्छा है। ये बच्चों के साथ रोज़ चीज़ें सही करो, रोज़ वैसी की वैसी हो जाती हैं। घर का हाल तो देखिए, ये सारे सिलाई के, इसका मुझे गाउन बनाना, पार्टी वियर, अस्तर नहीं है, ये वाला सूट तैयार है, इसको बस पीको, वो पीको लगवानी है। और ये देखो आज मुझे ये सारा समेटना है। समेटना क्या है, इसको पीको कराना है, इसको आज लेके सिलाई कर लेना है। और मुझे कुछ वीडियो बनानी है, जैसे कि ये नेल्स की आज शायद कर पाऊँ, देखती हूँ हो पाएगा तो ठीक है, नहीं तो नहीं की बात। चलो।
तो यहाँ पे देखिए सब लोगों को खाना आना देने के बाद यहाँ पे मैं बर्तन वगैरह धो के रख दूँगी, क्योंकि सुबह को चाहिए होते हैं इस वजह से। और सुबह बच्चों को टिफ़िन में क्या ले जाना है ये रात को ही डिसाइड करना होता है, आप लोगों को पता है। तो मैं ना आलू पिछली बार के भी एक डेढ़ किलो रखे हैं, इस बार के भी अभी आपको दिखाऊंगी। बहुत सारे आलू हो गए। आलू वैसे खाने में भी अच्छे लगते हैं, उबाल लूँगी थोड़े से आलू। यहाँ पे जब बाजरे की रोटी और गेहूं की भुंजिया ये बनाओ और रसोई का फिर हाल तो बहुत ज़्यादा बुरा होता है। तो यहाँ पे ना बर्तन सारे धो के रख दूँगी, क्योंकि सुबह ना दो दो बार चाय बनती है, रोटी सब्जी होती है, तो ना एकदम रसोई ऐसे लगता है कब से साफ़ नहीं की है। तो बर्तन ज़्यादा बर्तन नहीं है, इनको सबको साफ़ करके रख दूँगी। दूध उबलने के लिए रखना था बंसू की दवाई के लिए, पर मैंने आल का सारा था वो नहीं उबाला, फिर बंसू ने ना पानी से दवाई खा ली थी।
आइज़ वीक है ना तो आपको याद है तो इतना वो हो गया था मतलब और रखा हुआ था दूध जो दिन का रखा था वो लेती नहीं है क्योंकि उसमें मलाई है, मलाई तो उन्हें ऐसे लगता है जैसे जहर है। मलाई का तो नाम ही मत ले तो वो वाला मैंने बोला छान के दे देती हूँ तो बोली नहीं, गर्म दूध में ये होता है मलाई एक साइड से हट जाती है, ठंडे दूध में ना सारी मिक्स होती है और मुँह से चिपकती है, ये दूध का भगोना देखो कितना चिपका हुआ है। स्टील के होते हैं ना तो चिपक बहुत जल्दी जाते हैं, तेज़ गैस कर दो तो जल जाते हैं, बहुत धीमी धीमी आँच पे उबालना होता है। इसको करके बर्तनों को धो के पूरी रसोई को साफ़ करके फिर मुझे वो नहीं रहेगा। ये लाल लाल इसलिए दिख रहा है क्योंकि ना जिधर जा रहे हैं उधर वैसा हो रहा है, इस वजह से सामने की लाइट ला, लाल वाली लाइट जल रही है। बर्तन धुल गए हैं, एक कट लगाया <laughs> बर्तन धुल गए, पर इतनी जल्दी धुलते नहीं है। गैस का आपको हाल दिखाती हूँ। बाजरे का आटा रख दिया है और हाथ बहुत ठंडे हो गए थे। ये देखिए उतनी मिर्ची बची है, चकला बेलन भूली गई थी, इसको धो के रख दूँगी और पूरी गैस पे कपड़ा मार दूँगी। सुबह उठूँगी एकदम फ्रेश ये मिलेगी और जिस दिन गंदी छोड़ दूँ ना उस दिन छोड़ ही देती हूँ आलकस, फिर ये करती हूँ हाय मैंने क्यों आलकस करा था, कर ही देना चाहिए था मुझे साफ़, क्योंकि फिर कुछ रखने की जगह नहीं होती, इतनी बड़ी तो नहीं है रसोई, तो इस वजह से थोड़ा आलकस मन दिखाओ, रात को कर दोगे तो ठीक है, नहीं तो दिन में तो बहुत आफत आ जाएगी। ये देखिए आलू कितने ज़्यादा हैं, ये आलू रखे हैं, उसके अंदर भी आलू रखे हैं उनको, तो इसमें से मैं सारे आलू उसमें रख दूँगी और चार पांच आलू निकालूँगी। ये देखिए पहले के टोकनी में भी पड़े हैं, मतलब हैं एक डेढ़ किलो आलू और ये वाले आलू। मेन चीज़ क्या है ना, आलू घर में हो तो कोई भी सब्जी बना सकते हो, आलू नहीं है तो कुछ भी नहीं, कुछ नहीं टमाटर आलू बना लो, ऐसी आलू से बहुत सारी चीज़ें बन जाती हैं। और सब्जी हो ना हो आलू तो घर में होने ही चाहिए। और अभी आलू ठीक है, अभी ना हमारे यहाँ पचास के चार किलो हो गए हैं, चिप्स बनाने सस्ते हो जाएं, सस्ते क्या होंगे, पचास के पाँच किलो से ज़्यादा तो सस्ते होंगे नहीं। पर मुझे अभी तो ना बहुत हवाएं चल रही हैं, अगले महीने बनाऊंगी पापड़ में, पर अभी क्या आठ नौ तारीख हो ही गई है, ज़्यादा टाइम भी नहीं है। तो बड़े बड़े आलू के चिप्स पापड़ चावल के बनाओ, चावल के तो मुश्किल बनाऊंगी क्योंकि ना चावल मैं अपने खाने के लिए तो लाती नहीं हूँ, तो पापड़ के लिए क्या लाऊं। पर ना पिछली बार मैंने जो जलेबी बनाई थी ना बहुत अच्छी बनी थी। तो देखिए बातों ही बातों में सारे आलू रख दिए, पर इनमें इतना रेत था मेरे दांत खिसक रहे थे। अच्छा किस किस को तवा साफ करते हुए मतलब मट्टी से चीज़ें करते हुए दांत खिसकते, मेरे तो बात करती हूँ ना तभी मेरे दांत खिसकते हैं। सारे सारे आलू मैंने उसमें रख दिए। यहाँ पे अच्छे से ये गीला करके पोछा मार दूंगी, पैर किसके ना। यहाँ थोड़े से आलू बचा लिए थे, ये उबलने के लिए रख दूंगी, सुबह के लिए हो जाएंगे। सुबह बस चाय बनेगी, आलू में एक हल्का सा उबाल देंगे, आलू छिल जाएंगे। दिन में मतलब सुबह सुबह इतना टाइम नहीं होता कि आलू उबालें। देखिए चमक गए ना आलू।
देखिए गैस अभी पहुँची थी मैंने, आलू उबलने के लिए रख दिए। थोड़ी चटनी सी, थोड़ी चटनी बटूँगी इनके लिए, अच्छी लगती है चटनी। चटनी बट के टिफ़िन में रख दूँगी। धनिया है, टमाटर, दो तीन टमाटर, हरी मिर्ची, धनिया डाल के, क्योंकि ना धनिया सूख रहा था, खाना भी जल्दी जल्दी बच गया था, बन गया था, टाइम भी था, तो मैंने बोला ठीक है बना के रख देती हूँ। मिक्स की मिक्सी की तो इतनी स्वाद नहीं होती, आप लोगों को पता है। सिलवट्टे की जितनी स्वाद होती है ना, मिक्सी की कभी नहीं हो सकती है। ऊपर ऊपर से ना मैंने धनिए <laughs> काट लिए थे तो नीचे जड़े जड़े रह गई, डंडी डंडी, उनको हटा दिया है। और अब इनको सिल पे पीसूँगी, डाल के हरी मिर्ची तीखी करके खूब अच्छे से पीसूँगी। और ना बहुत अच्छे लगते हैं आलू, उबले हुए आलू के साथ ना, उबले हुए आलू चटनी के साथ खाओ छील के, बहुत टेस्टी लगते हैं। तो यहाँ पे मैंने सिलबट्टा ले लिया है, इसमें जीरा, नमक, लहसुन, लहसुन है नहीं तो ऐसे ही बना लूँगी। आलू भी उबल जाएँगे, आलू को ना कुकर में ही रख दूँगी, बंद करके खोलूँगी नहीं। चटनी को टिफ़िन में पैक करके रख देंगे, दो दिन तो खा ही सकते हैं। ज़्यादा सी बनाऊँगी, जीरा, नमक ये सब डाल के, मिर्ची डालने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हरी मिर्ची इसमें है, तो इसको पीसती हूँ।
तो काम ख़त्म हो गया, इसी के साथ वीडियो को एंड करती हूँ। और बस आलू को सुबह एक सीटी लगा लेंगे, अच्छे से छिल जाते ठंडे होकर नहीं, क्योंकि सुबह स्कूल बहुत जल्दी का है ना, तो इस वजह से सात साढ़े सात बजे का तो बहुत जल्दी जल्दी करना होता है। और आज मेरा मूड बहुत बहुत ज़्यादा ख़राब है, खाना आना खाने का कुछ भी मन नहीं करता। मैंने एक शॉर्ट वीडियो भी डाला था, आप लोग बोलते हिम्मत रखो, नहीं रखी जाती हिम्मत, हर तरफ से मजाक उड़े और ये सब इतना सहो तो नहीं, हिम्मत टूट, अच्छे अच्छों की हिम्मत टूट जाती, हम चीज़ क्या है। पर ठीक है, इसके अलावा कुछ और कर भी नहीं सकते, बस भोले बाबा पे भरोसा, मैया रानी पे। शुरू से करती आई हूँ तो अब भी करती रहूँगी, इसके अलावा कोई और कोई रास्ता भी नहीं है। चलिए अगली वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय। मैंने कवर को सिल लिया, उसको चढ़ाऊँगी, बिस्तर करेंगे तभी चढ़ा लेंगे। काम धंधा अभी ठंड नहीं है, हाँ, हवा तो बहुत बहुत तेज़ चल रही है, गेट धाड़ धाड़ बज रहे हैं। अभी वो आ गया है ना, क्या फागुन, फागुन चल रहे हैं ना शायद, हाँ फागुन चल रहे हैं। तो कल बोल रहे थे फुलवा मतलब टूटेंगे झड़ेंगे पत्ते वगैरह हवा की वजह से। तो ये फ़ोन आ गए थे भाई, फ़ोन पे बहुत ज़्यादा ही गुस्सा करने लग जाता है कि तेरे फ़ोन कितने आते हैं पता ही नहीं चलता। तो मम्मी से बात की, मम्मी से बात करने का मन इतना नहीं कर रहा था, मतलब होता है ना उदास उदास सा बहुत कभी कभी होता है। हर टाइम तो देखो मैं डीमोटिवेट नहीं होती हूँ, पर कभी कभी ऐसा टाइम आता है बहुत ज़्यादा हो जाती हूँ, बहुत ज़्यादा टूट जाती हूँ। और क्या कहूँ, चलिए जो भी है आप सबके साथ लेके चल रही हूँ, कहाँ तक का रास्ता है आप लोग और वो तय करने वाले, हम तो सिर्फ चलने वाले हैं। चलिए नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय।